नमस्कार, मैं हूं पंडित नरेश नाथ। आज के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आपको हमारे चैनल पर, हमारे ब्लॉग पर मिलेंगे ऐसे दिव्य अचूक तांत्रिक टोटके, वैदिक ज्योतिष, लाल किताब, वास्तु शास्त्र के ऐसे उपाय जिनको कर आप अपने जीवन में आ रहे सभी प्रकार की समस्याओं को पल भर में दूर कर सकते हो। इसके लिए आपको हमारे द्वारा बताए गए उपाय को सावधानी पूर्वक करना होगा। मेरा प्रयास रहता है कि आपको समर्थवान बना सकूं, साधना मार्ग के द्वारा आपकी आध्यात्मिक और भौतिक उन्नति हो सके। आज के इस एपिसोड में हम आपको बताने जा रहे हैं सिद्ध आसन का मंत्र। एक आसन मंत्र जो साधना क्षेत्र में नए साधक आए हैं, जिनका कोई अभी तक गुरु नहीं है, ऐसे नए साधक ये चीज जान ले कि बिना आसन मंत्र के किसी भी साधना में सिद्धि प्राप्त नहीं होती। इसलिए सबसे पहले साधक को आसन मंत्र की सिद्धि करनी चाहिए। जब भी आप तंत्र क्षेत्र में प्रवेश करें तो तो सबसे पहले गुरु बनाएं और गुरु दीक्षा प्राप्त करें। कम से कम छह महीने गुरु मंत्र की आराधना करें। अपने इष्ट के प्रति उपवास रखें, इससे आपके शरीर में आध्यात्मिक ऊर्जा दौड़ने लग जाएगी। आपको सिद्धियां प्राप्त करने में कोई विशेष कठिनता नहीं आएगी। यह आसन मंत्र बहुत प्राचीन और स्वयं सिद्ध आसन मंत्र है। इनका प्रयोग प्राचीन काल से ही होता आ रहा है।
जब आप इन मंत्रों का जाप करने के बाद अपने आसन पर बैठ गए हुए तो शूद्र शक्तियां और भूत प्रेत यहां तक कि छोटे मोटे देवता भी आपके किसी भी काम में बाधा नहीं डाले डालेंगे। वैसे तो यह आसन का जाप मंत्र स्वयं सिद्ध है, लेकिन फिर भी होली, दीपावली और ग्रहण काल में इसकी एक माला कर ली जाए तो ये बहुत शक्तिशाली हो जाता है। शास्त्रों में भी आसन के मंत्र का जिक्र आता है, लेकिन ये गुरमुखी मंत्र है और इसका प्रभाव तत्काल से हो जाता है। साधक को जब इस मंत्र का अनुष्ठान लगातार करने की आदत पड़ जाएगी, यानी साधक जब भी बैठे तो इस मंत्र से आसन को नमस्कार करके बैठे तो आसन पर बैठने के बाद उसकी आभा और छवि कुछ और ही हो जाएगी और साधन साधक की आत्मा और शरीर दैविक शक्तियों से भर जाएगा। ये बात याद रखना, ये कोई किताबी मंत्र नहीं है, गुरु से प्राप्त मंत्र है और इसका प्रभाव तत्क्षण होता है। विभिन्न विभिन्न साधना में अलग अलग तरह के आसनों का प्रयोग किया जाता है। कुछ साधनाएं मृगछाला पर की जाती हैं, लेकिन काले कंबल का आसन सर्वदा उचित और अच्छा रहता है। साधना से उत्पन्न किसी भी नकारात्मक ऊर्जा का आपके शरीर के ऊपर को प्रभाव नहीं होगा। मैं आपको एक आसान मंत्र बताने जा रहा हूँ, इसको समय मिलने पर याद कर ले और जब भी आप कोई साधना करने लगे उससे पहले आसन बिछाते हुए और आसन पर बैठने से पहले ग्यारह बार किस मंत्र का जाप करें। आसन का मंत्र। एक, सत नमो आदेश गुरुजी को आदेश। आसन ब्रह्मा आसन इंद्र, आसन बैठे गुरु गोविंद, आसन बैठे जपिए जाप, कोटि जन्म के उतरे पाप, आसन बैठे सिंहासन बैठे, बैठे गुर की छाया पांच ततले। आसन पर बैठे गुरु ने शब्द बताया, जो जाने आसन जाप उसका मुख देखे उतरे पाप, जो ना जाने आसन का जाप उसका मुख देखे लागे पाप। कहो संतो हम गुरु के दास, इतना आसन जाप पूर्ण भया, सत की गद्दी बैठ गुरु गोरख जी कहा, गुरु जी को आदेश आदेश।
जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक कमेंट करें, हमें बताएं कि आप किस प्रकार की जानकारी चाहते हैं जिससे आपको भी लाभ हो, हमें भी आपका सहयोग प्राप्त हो।